Welcome to sociology classes. मैं हूं Shibu, आपका सोशियोलॉजिस्ट दोस्त। आज हम इस क्लास में MSO 001 का असाइनमेंट को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर पूरा का पूरा असाइनमेंट आपके सामने सॉल्व किया जाएगा। आप लोग यहाँ से डायरेक्टली आपके जो असाइनमेंट पेपर है उस पर लिख सकते हो। इस ये जो चैनल है इस पे आपको Sociology रिलेटेड सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर सारे चीज़ें प्लेलिस्ट के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। हम जो भी IGNOU में एडमिशन लेते हैं, हम सबका एक ही प्रॉब्लम होता है। हम बहुत सारे जॉब लोग जॉब करते हैं, बहुत सारे लोग किसी भी वजह से रेगुलर मोड में कंटिन्यू नहीं कर पाए। लेकिन इससे भी बड़ा प्रॉब्लम होता है, हम नोट्स कहाँ से बनाएंगे, हमारे पास पढ़ने में इतना ज़्यादा सारा मटेरियल होता है, हम कहाँ से पढ़ेंगे। इन सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन है मेरा इस चैनल पे। इस चैनल पे बहुत सारे प्लेलिस्ट्स हैं जहाँ से आप लोग अपने जो भी कोर्सेस है उसको स्टडी कर सकते हो। आप लोगों को बुक्स भी पकड़ने की ज़रूरत है नहीं, आप लोग बिंदास एग्ज़ाम में ये सारे नोट्स लिख के आ सकते हो। मैंने खुद IGNOU से मास्टर्स किया है, उसके बाद NET और स्लेट क्लियर किया है। इस वजह से आप लोग मुझ पर ट्रस्ट रख सकते हो। तो चलिए आज का ये असाइनमेंट का सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। असाइनमेंट हम जब भी लिखते हैं तो हमारा पहले फ्रंट पेज होता है, उसके बाद होता है हमारा इंडेक्स, जहाँ पर हम कौन से कौन से क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं ये लिखते हैं, और उसके बाद होता है हमारा क्वेश्चन पेपर। जब भी आप लोग असाइनमेंट सबमिट कर रहे हो, ध्यान में रखना कि क्वेश्चन पेपर उसके साथ अटैच हो, नहीं तो वो लोग रिजेक्ट कर देते हैं। इसलिए क्वेश्चन पेपर मस्ट अटैच करना। उसके बाद हमारा होता है वन बाय वन क्वेश्चन। अब हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। हमारा जो भी क्वेश्चन पैटर्न है वहाँ पर सेक्शन वन और सेक्शन टू है, दोनों सेक्शन में से मिलाकर हमें पांच क्वेश्चन आंसर करने होते हैं और किसी एक सेक्शन से दो मिनिमम हमें आंसर करने होते हैं। अब हम पहला जो क्वेश्चन है वो है जो दो नंबर क्वेश्चन है, compare and contrast the functional approaches of Radcliffe Brown and Malinowski. Malinowski और Radcliffe-Brown का जो भी फंक्शनल अप्रोच है इसको हमें Compare करना है और ये एक दूसरे से क्यों अलग है इसके बारे में हमें पूछा गया है। ये सारे चीज़ें जो भी है क्लासेस में मैंने पहले भी प्लेलिस्ट बहुत सारी है वहाँ पर मैंने डिस्कस कर दी है। यहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा मैं बता दूंगा कि आप लोग क्या है ये चीज़ें, ताकि आपके दिमाग में थोड़ा बहुत चीज़ें हो। अगर आप अपने एंड से कुछ ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर पाए। यहाँ पर पहले जब भी हम कोई क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ध्यान में रखेंगे कि हम इंट्रोडक्शन पार्ट और कंक्लूजन पार्ट ज़रूर दें, क्योंकि इन दोनों पर बहुत ज़्यादा एम्फासाइज किया जाता है IGNOU के द्वारा।
इंट्रोडक्शन हमारा होगा जो भी टॉपिक के रिलेटेड है। उसके बाद हम Radcliffe-Brown के जो फंक्शनल अप्रोच में जो सारी चीज़ें जैसे structural functionalism, collective consciousness, emphasis on society as a whole, functional interdependence और एमिक पर्सपेक्टिव, ये सारे चीज़ें लिखेंगे और इनके अंदर जो भी कंटेंट है इसको लिख डालेंगे। फिर लिखेंगे हम Malinowski का जो फंक्शनल अप्रोच है, उन्होंने फंक्शनल अप्रोच में कौन सी कौन सी चीज़ों को डिस्कस किया है। Malinowski ने इंडिविजुअल नीड के ऊपर बहुत ज़्यादा स्टडी की है, उनका एक थ्योरी है इंडिविजुअल नीड के ऊपर। यहाँ पर मैं इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आप लोगों को सारे चीज़ें प्रोवाइड कर दूंगा, सारे लिंक प्रोवाइड कर दूंगा कि मैं कौन सी कौन सी जगह पर कौन सी क्लासेस मैंने पहले ही करवा रखा है। फंक्शनल नीड के बारे में स्टडी करते हैं, फिर पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन के बारे में पहले Malinowski है जिन्होंने स्टडी कर किया था, फिर प्रैक्टिकल फंक्शन, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स और एथनोग्राफिक अप्रोच, उन्होंने एथनोग्राफिक अप्रोच यूज़ करके अपना बहुत सारे स्टडी कंडक्ट किया था। और आखिर में आता है हमारा कंक्लूजन, जहां पर हम इन दोनों को स्टडी करने के बाद कौन सी चीज़ें पाते हैं। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर, ये है what is neo functionalism, examine its strengths and limitations. Neo functionalism क्या है? हम में से बहुत सारे लोग जो Sociology बैकग्राउंड से है ही नहीं, हमें बहुत सारे टर्म्स नए नए दिखेंगे, हमें नए लगेंगे, लेकिन आप लोग थोड़ा फोकस करके स्टडी कीजिएगा, मेरे चैनल का प्लेलिस्ट में जाके चीज़ों को देखिएगा, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं न्यू फंक्शनलिज्म क्या है। इससे पहले जानना होगा फंक्शनलिज्म क्या है। फंक्शनलिज्म यानी कि हम जब भी society को स्टडी करते हैं, हर society के एक भी चीज़ को, हर पार्ट का कोई ना कोई फंक्शन होता है। जो भी फंक्शनलिस्ट होते हैं वो लोग मानते हैं कि society में कोई भी कोई चीज़ हो उसका कोई ना कोई फंक्शन होगा ही। जैसे रिलीजियन, रिलीजियन की भी फंक्शन है, क्राइम जो है वो भी हमारा फंक्शन है। अगर क्राइम नहीं होगा तो हमारे society आगे कैसे बढ़ेगा, कौन सा चीज़ सही है गलत है, ये सारी चीज़ें कैसे पता चलेगी। यानी कि फंक्शनलिस्ट ये सोचते हैं कि हमारी society में जो भी चीज़ें एग्जिस्ट करती है हर किसी का कोई ना कोई फंक्शन होता ही है। अब आता है पोस्ट फंक्शनलिज्म। पोस्ट फंक्शनलिज्म में हम देखते हैं जो सारे लोग लोग फंक्शनलिज्म को क्रिटिसाइज करते हैं, यानी कि उनको ऑपोजिट में कहते हैं कि फंक्शनलिज्म के कौन सी कौन सी चीज़ें खराब है, उनको कहा जाता है पोस्ट फंक्शनलिस्ट, या फिर उस जो मेथड है उसको कहा जाता है पोस्ट फंक्शनलिज्म। अब आते हैं हमारा आज का topic neo functionalism. Neo functionalism में वो सारे लोग होते हैं जो फंक्शनलिज्म को अच्छा कहते हैं और उसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें ऐड करते हैं। यहाँ पर इस टॉपिक पे आपको पूछा गया है कि न्यू फंक्शनलिज्म के strengths क्या है और limitations क्या है। यहाँ पर हम न्यू फंक्शनलिज्म का डेफिनेशन लिखेंगे, फिर लिखेंगे स्ट्रेंथ ऑफ न्यू फंक्शनलिज्म। यहाँ पर होलिस्टिक अप्रोच है, फंक्शनल एनालिसिस है और इंटीग्रेशन ऑफ चेंज है। और लिमिटेशन में हम देखते हैं static view of social change, over emphasis on stability और लैक ऑफ एजेंसी। फिर आखिर में हम लिखते हैं कंक्लूजन, जो आप ये सारे जो स्टडी के हैं इससे आप लोगों को क्या कंक्लूजन मिला। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है examine the relationship between identity and identification, यानी कि आइडेंटिटी और identification में क्या फ़र्क है। आइडेंटिटी अगर हम सिंपल भाषा में कहें तो कोई भी एक इंसान का परिचय, वो क्या है, वो किस चीज़ को बिलीफ, वैल्यू, एटीट्यूड, उनका पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इन सारे चीज़ को कहा, कहा जाता है आइडेंटिटी। और identification यानी कि आपका कोई ऐसा सिंबल या फिर आपका जो भी रोल कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको कहा जाता है identification. यहाँ पर अच्छी तरीके से दिया गया है, आप लोग इसको असाइनमेंट में लिख सकते हो। और फिर देखते हैं हम आइडेंटिटी और identification में क्या रिलेशन है। जो भी रिलेशन है मेनली है self identity, social identity, group dynamics, fluidity and change. ये सारे जो भी चीज़ें हैं इनको हमें डिटेल में लिखना होता है क्योंकि हमारा जो असाइनमेंट है वो 500 वर्ड्स का है, हमें वर्ड लिमिटेशन भी ध्यान में रखना होता है। और आखिर में हमारा होता है कंक्लूजन, जहाँ पर हम ये पूरा टॉपिक जो है इससे क्या सीखते हैं और हमें क्या पता चलता है, ये सारे चीज़ें हम लिखते हैं। अब देखते हैं what is sovereignty, discuss the difference between internal and external sovereignty. Sovereignty यानी कि सार्वभौमत्व, मीन्स कि हम जब भी कोई भी society में, कोई भी स्टेट में कोई भी रूल कर रहा हो, कोई भी गवर्नमेंट हो, डेमोक्रेसी हो, वहाँ पर कुछ ना कुछ सोवरेन पावर होता है, यानी कि कुछ अल्टीमेट पावर्स होते हैं जो सारे डिसीजन लेते हैं। ये सोवरेन पावर ऐसे होते हैं जो बाकी सारी चीज़ों से इन्फ्लुएंस नहीं होते हैं, वो खुद का ही कुछ पावर होता है, उसको कहा जाता है sovereignty. Sovereignty ऐसा पावर है जो आपको society को गवर्न करेगा, गवर्नमेंट का सबसे हायर पोजीशन पे होगा। इसमें internal sovereignty होता है और external sovereignty. Internal sovereignty यानी कि अगर कोई भी sovereignty ऐसा हो जो कुछ स्टेट के अंडर में, जुरिस्डिक्शन में ही काम कर पाए, तो उसको कहा जाता है internal sovereignty.
और जो उस स्टेट से बाहर काम करे उसको कहा जाता है external sovereignty. यहाँ पर external sovereignty और internal sovereignty का डिफरेंस दिया गया है, आप लोग इसको स्टेप बाय स्टेप लिख सकते हो। और आखिर में देखते हैं हम कंक्लूजन में। कंक्लूजन में हम internal और external sovereignty में क्या चीज़ें पाते हैं और किसके पास ज़्यादा अथॉरिटी होता है, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। internal sovereignty यानी कि हमारे स्टेट के अंदर जिसका पावर ज़्यादा होता है, जो अथॉरिटी होता है वो होता है internal sovereignty. और external sovereignty यानी कि उस स्टेट के जुरिस्डिक्शन के बाहर जाकर जो काम करे, जो इंटरनेशनल कम्युनिकेशन स्थापित करे, वो हो जाता है external sovereignty. अब नेक्स्ट देखते हैं हम अगला question, discuss Foucault's approach to archaeology of knowledge to understand society. यहाँ पर मिशेल फोको का एक कॉन्सेप्ट जो archaeology of knowledge है, इसके बारे में डिस्कस करने के लिए कहा गया है और उन्होंने archaeology of knowledge से society को किस तरीके से अंडरस्टैंड किया था इसके बारे में पूछा गया है। archaeology of knowledge, आप लोग जो भी लोग स्टडी कर रहे हो, आप लोग Sociology बैकग्राउंड से नहीं हो, आप लोगों को नहीं पता होगा कि मिशेल फोको कौन है। मिशेल फोको एक सोशियोलॉजिस्ट है जो सारे चीज़ों को, ज़्यादातर चीज़ों को क्रिटिकली देखते हैं। यहाँ पर archaeology of knowledge यानी कि उन्होंने नॉलेज को स्टडी करने की कोशिश की थी। उनका जो मेथड था वो बाकी लोगों से अलग था। लोग नॉर्मली जो सारे चीज़ें देखते हैं, जो नॉलेज पैटर्न होता है उसको स्टडी करते हैं, लेकिन मिशेल फोको ने archaeology of knowledge में नॉलेज के अंदर नॉलेज का जो स्ट्रक्चर है उसको स्टडी करने की कोशिश की थी। उन्होंने चीज़ों को क्रिटिकली अंडरस्टैंड किया था कि हमारा जो बाहर से हम दिखते हैं चीज़ें, जो नॉलेज बाहर से गेन करते हैं, लेकिन उसका अगर हम स्ट्रक्चरली स्टडी करें तो वो बहुत इन डेप्थ होता है और उसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं। इसलिए उनका archaeology of knowledge concept बहुत एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर मैंने archaeology of knowledge के रिलेटेड जो सारे चीज़ें लिखना ज़रूरी है, सारी चीज़ें अटैच कर दिया है। और कंक्लूजन में हम देखते हैं कि archaeology of knowledge में क्या-क्या चीज़ें हैं और उन्होंने किस तरीके से स्टडी करके हु-, करते हुए कौन सी चीज़ फाइंडिंग की है, ये सारी चीज़ें आप लोग कंक्लूजन में लिखेंगे। आज के क्लास में मैंने शॉर्टकट में आप लोगों को चीज़ें समझाने की कोशिश की थी। आप लोग मेरा जो ये चैनल है इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। यहाँ पर मैं बाकी सारे जो नोट्स है, जो भी आप लोगों को चाहिए, जो भी असाइनमेंट चाहिए, आप लोग कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा कि आप लोगों का असाइनमेंट प्रोवाइड करने के लिए। यहाँ पर सारे चीज़ें फ्री में मिलेंगी, जस्ट सब्सक्राइब द चैनल.
आशा करता हूँ आज का जो ये क्लास है, टॉपिक है, ये आप लोगों को अच्छा लगा है, नोट्स बनाने में हेल्प होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। अगर आप चीज़ें दोस्तों के साथ शेयर करोगे तभी उनको पता चलेगा कि आप उनके लिए केयर करते हो। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।